असलालेकुम डीर स्टूडेंट्स यह आपका जो लास्ट लेक्चर उसका भी पार टिग्नोमेट्रिक इंटीगर्स और आप देखें वह जो आपकी ग्रेडियोट साइनमेट है उसमें भी कुछिटिन मैंने एक दिया हुए टिग्नोमेट्रिक इंटीगर्स का लेकिन उसको मै application के residue theory आपने कर ली आपने देखा बड़े complex किसम के integrals easily solve कर रहा है वो जो के मतलब है कि caution integral formulae से भी tough हो जाते हैं इसकी तो बहुत सदा applications हैं अब यह लादा बाता कि course here end हो गया एप डाली गई यहां पर जो के आपको यहां से यह बता रही है कि आपको integrals थे from the calculus of real variables उनको भी solve कर सकता है यह और उस जो वहां पर आपने तरीके पढ़े थे उनसे भी आसान तरीके थे असान से मुराद कि इतने लंधी नहीं है यह देखें इस तरह के integrals हम solve करेंगे यह यह function आपके पास होगा किसका cos theta sin theta का और आप integrate भी theta के लिहासे कर रहे हैं तो उसकी limit भी 0 से टूपाई है अब इसके लिए क्या कहता है कहता है कि contour consider करें जो के सिर्फ एक unit circle है unit circle से मुराद यह है कि उसका radius 1 है आपके पास center उसका origin है उसकी parameterization क्या होगी जेट को कैसे लिखते थे देखें सारी पुरानी यादे दाज़ा करें जी एक्स प्लस योटा वाई लेकिन x क्या होदा था आर का सीटा य का होदा था आर साइन थीटा उस circle के लिए जिसका case center आपके पास origin पे था लेकिन r2 1 है तो सरफ cos theta sin theta गया इसको by Euler's formula E iota theta भी लिखा जा सकता है अब इसको derivative लें जब derivative लेंगे तो यूं कर लें डीज़ेट बेडी थीटा इसका क्या हो जाएगा ये आपके पास बजाए कि इसको देखना नहीं चाहिए कि मैं कहरूंग इसका क्या हो जाएगा मैं खुद ही लगा था मुश्क लेकिन ये ए रेस पर iota theta तो खुद z के बराबर है तो ये हो गया तो ये पहली चीज़ देख लें इस तरह कि जो integrals आएंगे जहां पर आपके आपके पास d theta आएगा ना तो d theta को हम लिखेंगे d z by iota z यह देखें या iota z यहाँ पे ले जाए तो d theta आजेगा d z by iota z यह प भी ठीक है 1 over z हो जाएगा cause of theta plus iota sin theta raised to power minus 1 अब पुरानी यहादे तरह करें demiver formula यह minus 1 जो है यह angle में hit होगा और जब यहाँ पे cause of minus theta हो तो cause theta होगा sine of minus theta minus 12 आ गया यह 1 over z की value हो गई यह z की value हो गई अब तो मसला ही कोई नहीं है एक बार यह star और 3 इनको add कर लें एक बार subject कर लें cause theta sin theta आपके पास z की form आ जाएगे आई add करके देखते हैं यह जी का z plus 1 over z यही आता है cause of theta plus cause of theta two cause of theta cause theta plus cause theta two cause theta ठीक है जी तो यहाँ पे देख लें iota sin theta minus iota sin theta और यहाँ पे देख लें तो तो cancel हो जाएगा इससी तरह से यहाँ पे देख लें z minus 1 over z ठीक होगा है क्या होगा? iota sin theta और minus of minus iota sin theta यह निके iota sin theta plus iota sin theta 2 iota sin theta cos और cos खतम हो जाएगे यहां से cos theta क्या आजएगा 1 over 2 वाल ले जाए sin theta क्या आजएगा 1 over 2 iota वाल ले जाए उसे cos और sin भी आजएगे तो जब भी आपके पास इस तरह का integral आएगा cos theta के बीच में होगा इस से replace करेंगे 1 over 2 times z plus 1 over z sin theta आएगा इस से replace करेंगे 1 over 2 iota times z minus 1 over z d theta आएगा किस से replace करेंगे d z by iota z अब question सारा रहे गया अब इस सारा z में तो जाखुस है तो क्या limit का क्या करेंगे यही तो असल चीज है यहाँ पे आएगी residue theory यह लेंजी cos theta आगया यह तो बता दिया मैंने 1 over 2 times z plus 1 over z sin theta भी आगया 1 over 2 iota z minus 1 over z अब ज़रा इसको देखें यह integral था इसमें चला गया अब यह contour पे जाएगा लेकिन पहले यह समेले यह f of z क्या चीज है यह capital F यहाँ चोटा है चकर की होई चकर यह है कि जो capital F है ना उसी को ही इस तरह से लिखा हुए लेकिन capital F के साथ कुछ और भी है cos theta यहाँ पे देख लें किस से replace हुए 1 over 2 z plus 1 over z यह लिखा हुए sin theta किस से replace हुए 1 over 2 iota z minus 1 over z यह लिखा हुए और यहाँ तक काफी नहीं था यहाँ तक काफी नहीं था यहाँ पे d theta साब भी थे और यह अब पिछली set पे देख लीजेगा d theta था d z by iota z d z तो यहाँ पे नज़र आ रहा है iota z नहीं नज़र आ रहा यहाँ बेढ़ा हुए है भागा गई नहीं है यह small f of z है यह सारे का सारा यह है ठीक है इस तरह से z में convert करेंगे अब रहेगे यह contour यह तो unit circle है तो अब यहाँ पे आप रेजिटू तूर्म लगा सकते हैं वो क्या था यह नीचे लिखा हुए वो कहता है जी के from जो भी लिखा है from 2 and 4 यह सारा बताया हुए तो यह जो चीज आपके पास आरी है suppose करें f of z कहता है अनलेटिक है circle के उपर भी circle के अंदर भी except at z1, z2, zn यह वो ले points है unit circle के अंदर है that like interior to see अगर outside हो जाते फिर तो answer ही 0 है जाना था इसका इसकी बात करो अगर circle के उपर हो मैंने का था वो फिलाल आपके course का हिस्था नहीं होते हैं वो भी वो course का हिस्था नहीं है लेकिन यह वो सारे points है unit circle के अंदर है तो फिर देखें यह वाला integral यह बना तो बन के गया यह बन गया 2 pi iota into some of the residues और residues, suppose n residues है लेकिन यहां पे आप देख लें यह सारी यह पोस हैना Z1, Z2, ZN यह सारे unit circle के अंदर है तो मेरे खाला अगर आपने पिछले lecture तक किया तो इतना यह मसला नहीं है अब एक question भी मैं करके दिखा देता हूँ ताकि आपको मजीद के लिए हो जाए यह दमाग में रख लें जहां पे cos theta आएगा इससे replace करना पड़ेगा जहां पे sin theta आएगा इससे replace करना पड़ेगा जहां पे आपके पास आजाएगा D theta तो D theta आजाएगा D Z by Iota Z उससे replace करना पड़ेगा contour unit circle ही होगी सिर्फ वो points देखनी है जो unit circle के अंदर हैं जिन पे के ये function analytic नहीं है वहां पे residue निकाल लेंगे उनको add कर गे 2 पायोटा से multiply कर देंगे पटाका बोल जाएगा इसका यनि के काम हो जाएगा ये देखें जी अब मेरबानी करके इसको आपने calculus वाले तरीके से नहीं करना ठीक है जी कि हाँ जी तो real integral आगया मज़े की बात ये है कि है ये real integral हम evaluate करेंगे complex integral में convert करके हालांके solve यही हो रहा होगा तो logic पता तो बात बनती है वना ये लिखता के पता नहीं है तो start वैसी करते है unit circle पे लेके जाना है तो ये है जी cos of theta plus iota sin of theta ये निके e iota theta उसके बाद यहाँ पे d z by d theta ये रेकें पीछे क्योंके detail की थी यहाँ पे direct लिखे हुए है d z by d theta आजाएगा iota e रिस पर iota theta जो कि फिर z है cos of theta इसके बराबर था क्योंके यहाँ पे cos ही नज़र आ रहा है integral ये ठीक किया हुए पहली बात है कि अगर यहाँ पे d z आएगा तो यहाँ पे contour आएगी d theta किसके बराबर है d theta यहाँ से देख लें यहाँ आजाएगा d z divided by iota e raised by iota theta यह नहीं कि d theta है d z divided by iota into z क्योंकि z है आपके पास e iota theta तो यहाँ पे देख लें अब आप कहेंगे यह तो d theta लिखा हुए d z divided by iota का है वो बार जला गया constant था बार जला गया अब तो cos theta किसके बराबर है cos theta आपके पास था 1 over 2 z plus 1 over 2 किया था था ना पीछे आप दोबरे drive कर लें यहाँ पे लिखा हुए यहाँ पे भी लिखा हुए करकर नहीं दखाय हुए अब जरा इसको simplify कर लें आगे ना सारा z में इसको simplify कर लें simplify करेंगे तो यहाँ पे देख लें पहले ही जो bracket के अंदर यह बन जाता है z square plus 1 over z यही है z square plus 1 over z है लेकिन 2 से hit करेंगे तो होजएगा z square plus 1 over 2z z square plus 1 over 2z ठीक हो क्या 2z जब इधर hit करेगा तो 10z होजएगा 2z जब इधर hit करेगा तो 10z होजएगा overall 2z नीचे लिखा हुआ है यहाँ पे 3 लिखा हुआ है यहाँ पे आजएगा z square plus 1 वो यह लिखा हुआ है नीचे 2z आता है वो इधर लिखा हुआ है यह 2z जब इधर hit होजएगा तो 10z यह 2z आगे यह वाला z यह वाला z cancel कर दें इस 2 को उठा के उपर ले जाए यह वही वाला फार्मुला है यह 2 कैसे उपर चला गया जब आप कहते हैं जी A divided by B upon C तो A multiply by C upon B वही वाली चीज़ है तो यह C सावजी उपर चले गए अब देख लेए अब यह शकल बन गई है अब तो कोई मसला नहीं अब तो आप कहेंगे कि यह तो वही उसी तरह की problem बन गी जो हमने पहले की हुई थी वैसी बन गी ना बस इसमें यह के कंटूर आपके पास unit circle है यह function आपके पास आगया एक चीज़ का ध्यान रखें अगली slide पे चैट integral नहीं लिखा हुआ 1 over iota बाहर आएगा यह F of Z में आपके पास में आयोटा जो 1 over iota यह F of Z में नहीं आ रहा वो अंदर वाला ठीक है अब सबसे मिले हम यही देखेंगे कि इसके क्या है poles इसको पहले आपको क्या करना पड़ेगा factorize कैसे करते हैं इस 3 को इस 3 से hit करते हैं 9 अब हमने देखना है जी कि क्या हलात पैदा करें यह जो आपके पास अंदर number लिखा हुआ है दो number जैसे पकड़े के मतलब है कि आपके पास add कर ले तो आपके पास 10 आ जाए ठीक है जी add कर ले तो 10 आ जाए multiply करे तो 9 आ जाए कौन सा होगा 9 and 1 9 and 1 इसको लिख सकते हैं 3 z square plus 9 z plus z plus 3 3 z square plus 9 z plus z plus 3 अब बेशक 3 z common ले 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 हैं तो शुरू में z plus 3 common आ जाएगा अगे z plus 3 था उसमें से 1 common ले ले हैं वो भी z plus 3 आ जाएगा तो 3 z plus 1 into z plus 3 पहले दोटर में क्या थी 3 z square plus 9 z वहाँ से 3 z common लिया था तो z plus 3 आ जाएगा अगली दोटर में क्या थी z plus 3 1 common ले रहे हैं वो भी z plus 3 आ जाएगा तो 3 z plus 1 into z plus 3 अब जब इनको equal to 0 करेंगे तब 2 points आएगे हमने वो वाले pick करने हैं जो unit circle के अंदर है अगली set भी चलते हैं ये ले जी ये function था ये हो गया अब देख लें जब इसको मैं 0 करता हूँ 3 z plus 1 को equal to 0 करता हूँ तो 3 z minus 1 हो जाता है z जड़ जाता है minus 1 upon 3 minus 1 upon 3 तो unit circle के अंदर है इसकी absolute value 1 over 3 है 1 से छोटी है हाँ इसको अगर मैं 0 करता हूँ तो z जड़ जाता है minus 3 वैसे अब पता होना चाहिए तो वैसे भाहर है unit circle से वैसे भी इसकी absolute value minus 3 के 3 1 से बढ़ा है तो ये वाला है तो आपने जो residue निकालना है minus 1 upon 3 पे निकालना है minus 3 पे निकालना और अगर ये भी बाहर होता तो integral हो जगना था 0 by Cauchy Gauchet अब तो ये tips पे होना चाहिए ये आपके पास है lies inside this और z minus 3 lies outside this अब आपने residue निकालना है function का minus 1 upon 3 पे और यहां पे देख लें power क्योंकि यहां पे बाहनना है इसलिए ये आपके पास जो pole बनती है order 1 की बनती है निकालना कैसे है क्या formula था z minus z naught था तो यहां पे देख लें z minus of minus 1 upon 3 z plus 1 upon 3 हो गया यह f of z हो गया अब इसको तो ज़रा भूल जाए इसको भूल जाए लेकिन भूलने से पहले ज़रा इसको adjust कर ले 3 को बाहर निकाले ताके ये z plus 1 over 3 हो जाए देखें 3 minus 1 upon 3 करते है लिविट की वैली आजएगी 3 minus 1 over 3 क्या होती है 3 3 0 9 9 में से बान गया 8 2 by 3 3 3 क्या 2 upon 8 2 का टेबल 2 1 0 2 2 2 0 4 2 3 0 6 2 4 0 8 तो यहां से 4 से कसल करते तो यह 1 over 4 आ गया अब मैंने पहले भी का था यह integral पीछे transform के था 1 upon iota बार था 1 upon iota बार था आगे क्या था आगे था 2 pi iota into sum of residues residue ही एक आया है उसी को लिखते है 1 upon 4 iota, iota cancel 2 pi by 4 which is pi by 2 यही proof करना था तो उमीद है कि यह interesting लगा होगा यह sun लगा होगा बेशक फस्टम है लेकिन यह देख लें यह calculus वाले तरीके से तो साने कोई भी इस तरह का trigonometric integral इस method से solve हो जाएगा तो यह चीज़ होगी और यहाँ पे लिखा होगा है कि z is equal to minus 1 upon 3 यह simple बोले जिसमें यह formula यह मैं पढ़ना भूल गया था यहाँ पे लिखा होगा तो यह चीज़ आगी आपके पास आगे क्या आगे है कुछ मुख गया मुख गया चला फिर Assalamualaikum Logiquative आए Complex classes class उमीद है कि आपको एक कोर्स अच्छा लगा होगा और देखें आप सारे के सारे representative course के unhappily course के बारे हैं मुख गया हुआ है बड़ा मुखकल है यह है वो है और मुखूर वही करते हैं जो खोद काम नहीं करते और कुछ समय नहीं कोश नहीं करते हैं तो इसको कहीं आपने डटानी लगाना अब भी यह बेशे course खतम होगया है आप last assignment भी देने वाले हैं महला आपकी dead day नभी मुझूद है 25 जून तक दे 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 और लेकिन उसके बाद भी मैंने चाहता कि यह course आपको पूल जाए ठीक है जी तो इंशाला किसी और course मुलाक़त होगी अल्लाफिस